कि नमस्कार दोस्तों आप सब्सक्राइब करते हैं ग्लोबल एटोमी नेट टीम वारियर इंडिया में दोस्तों दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है आज एक अप्रेल है जैसा कि एक विक पहले आपको जो न्यूज मिली थी लेटेस्ट अपडेट चाइना ओपन होने वाला है जैसा कि एटोमी कोलमार ने चाइना में 2016 में अपना प्लांट वी सेटप कर रखा है और जो चैनीज गुवर्मेंट की कुछ गाइडलाइन्स थी जो कि इन्होंने कम्प्लीट कर लिया है और फाइनली एटोमी चाइना रजिस्ट्रेशन ओपन हो रहा है एक अप्रेल यानि बनार जैसा कि आपको पताना चाहते हैं कि टीम वार्ियर की जो टीम है चायना की आलरी हमारे केप्रेटन पारक है मिस्टर पारक है उन्होंने एलडी बिजम्टी विजट वूकर चुकि की चायना में और चायना के जो ९ू कोरिया आ आकर करके वहां पर ट्रेनिंग ले करक हिए ठीक एक साल से वह कोई या में और रहे थे एटों मिंधी के सेमिनार्स Your accepts सेमिनर है चुकिये कोई यह टो सब्सक्राइब का देदर करगे तो अलड़ी पर सेंटاص पहुच चुकी है डेट दुसे दो साल होगे और हमारी जो डैमेंड मास्टर यूरी वों कैप्टेन पारक यह आलडी वहां पे 20 से ज़्यादा बार जा चुके हैं तो अगर आप एटो में टीम वारे के साथ जूबना चाहते हैं टीम वारे चायना का भी सपोर्ट लेना चाहत प्रत्ति ज्यादा से तो चायना ऊपंट वने के बाद बहुत बड़ा जू मार्केट है वह आने जा रहा है जैसा कि चाइना और इंडिया बड़ा मार्केट है पूरे वर्ल्ड की कोनोमी था यकोनोमी चाइना में इस चाइना को बागत होते हैं। हम पाई लगार प्रॉसेथ चंहीड लगार को एक करना। तह तो चानिज टीम यह ईक्षर यहां डारीक क्रे को करे लहें घुलागार है। ठीक है और यह कोल मार का प्लांट है जैसा कि आप देख रहे हैं अटोमी कोल मार कोरिया तो यहां पर जो हमारी लेडर है डामेंड मास्टर यूरी वोन उसके साथ यह टीम है चाइना की आलडी ट्रेनिंग्स विजिट्स कोल मार की कंपनी के बारे में सारी इंफोर्मिशन ले यहां पर होते हैं वो सब कुछ लेकर घा चुक्त कर साइड में खड़े हैं मिस्टर जो जो कि इंडिया में आ चुके आलडी और यह हमारी-टीम-वारेर की चाना की टोप-ट्र रहे मिस्टर लीइंग्स डेयंग्सी जो की वहां की टोप-ट्र रहे है और यह अपने टीम व लेडिर्स हैं तो वह बहुत कुछ कर सकते हैं जैसे कि आप चायना में देख रहे हैं को मैक्सिमुम जो परसेंटेज सक्सेस का वो लेडिज का है और इंपिल मास्टर में भी ठीक है क्योंकि व्यूटेंड कोस्मेटिक्स के यहां पर बहुत ज्यादा परसेंटेज के प्रोड जिन्होंने कोरिया का कैपिटन पारक के साथ है और यहां शाव है यह महार जो चाइनिज टीम विजिट करने आई थी एजुकेसिन सेंटर के अंदर ठीक है ये अगेन चाइनिज टीम वारियर जो चोथा पांचा गुरूप है तो वहाँ पे आलड़ी मोर दन 15 स्टेट्स में हमारी टीम आलड़ी रडी है तो बहुत खुशी की बात है कि टीम वारियर में चाइना का टीम अभी उपन होने जा रहा है और ये एजुकेसिन सेंटर का पिक है कुरिया का जिसमें जो ट्रेनिक्स लेने के लिए जितने भी लिडर्स आई थे चाइना के जो आप देख रहे हैं कैप्टेन पारक और यूरी वोन के साथ जैसा कि यह बता दिया इसके बारे में यह हमारी टोप लेड़ी लिडर है चाइना से ठीक है और यह सब लोग ट्रेनिक्स लेकर के इंडिया से जा चुके हैं जैसा ही अदियुक्यां सेंट्र में यह लेकर लेगर करके जा चुक हैं इसकी सचिर आप देख रहें सारे के में चाहलंब रीडर चायना की तो काफी खुशी की बात है कि अटल इटर्थ और सबिक इंडिया दो कुर्टिया हमारा ने खी तोटल 12 कंट्रीज में जा चुका है और वियतनाम में भी हमारी टीम अलड़ी स्टार्ट हो चुकी है ठीक रजिस्ट्रेशन ओपन होना बाकी वहां पर वियतनाम में भी हमारे कैप्टेन पारक डायमेंड मास्ट काफी विजिट्स कर चुके हैं तो इनकी सब की अलग लग ती और एक बार आपकी टीम ग्लोबली इंटरनेशनली किसी भी कंट्री में चलेगी तो यहां पर इंपिल मास्टर का जो टाइम गैप है वह आप जल्दी कॉलिफाई कर सकते हो क्योंकि ग्लोबल टीम होने के बाद आप बहुत जल्दी वह लेवल एच्वी कर सकते हो ठीक है ग आपको बताए टीम वारियर एजुकेशन सिस्टम इंडिया में हमारे जो एजुकेशन सिस्टम में बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे लेवल पर काम कर रहे हैं गलोबली लेवल पर काम कर रहे हैं और टीम वारियर एजुकेशन सिस्टम का आपको और आपकी पूरी ट झाल झाल